अधिकारी बताते हैं कि नदी पार करते हुए उनकी मौत हो गई माता पिता बेटा बेटी सब बॉर्डर पार करते हुए मारे गए भारत आर्थिक तरक्की के रास्ते पर है लेकिन पैंसट सो करोड़ पतीस देश को छोड़ने भी वाले हैं और अब भी भारी संख्या में भारती आर्थिक तरक्की की खोज भारत से बाहर कर रहे हैं यानि कि भारत के लिए माइग्रेशन एक बड़ा मसला है देश के बाहर ही नहीं अंदर भी बिहार और यूपी जैसे राजियों से भारी संख्या में देश के अंदर माइग्रेशन होता है हाला कि जब हम माइग्रेशन के बारे में सोचते हैं तो हमारे दिमाग में ऐसी छबी बनती है लेकिन वे ऐसे भी दिख सकते हैं और ऐसे भी Migration एक बहुत जटिल मुद्दे को दिया गया साधार अनाम है वैसे तो refugee और शरणार्थी migrants होते हैं लेकिन असल में दो तिहाई migrants काम की खोज में एक जगह से दूसरी जगह गए होते हैं Migration से जोड़ी और भी कई गलत अवधार आये हैं जिन में से 5 की सच्चाई हम आपको बता रहे हैं पहली है Migration नीती सक्त होगी तो Migration कम होगा दिवारें, बाड, सीमा बंदी ये सब अवैध माईग्रेशन को रोकने के तरीके हैं लेकिन ये समस्या की जड़ का इलाज नहीं करते जड़ जैसे की युद्ध, गरीबी या जलवाईू परिवर्तन ये लोगों को खतरनाक और लंबे रास्तों से यात्रा करने को मजबूर करते हैं जहां लोग ना सिर्फ अपनी जिन्दगी बलके अपने अधिकारों और भविश्य को भी खत्रे में डाल देते हैं इस बात के भी सुबूत हैं कि सक्ती होने के बाद कुछ दिनों के लिए माईग्रेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है क्योंकि लोग सक्ती लागू होने से पहले ही सीमा पार कर जाना चाहते हैं और जब माईग्रेशन के लिए एक से दूसरी जगह जाना मुश्किल हो जाता है तो वे उसी देश में इस्थाई तोर पर रुके रह सकते हैं जहां वे उस वक्त हैं नीतियां ज्यादा उदार हों तो माईग्रेशन का चक्र लगातार चलता रह सकता है यानि मौसमी कामगार जरूरत पढ़ने पर कहीं जाएं और फिर लौट आएं दूसरा भ्रहम, देश की अर्थ होयस्था विक्सित होने पर उस देश को कम लोग छोड़ कर जाते हैं सुनने में ठीक लगता है न? अगर भविश्य अच्छा दिख रहा है तो कोई अपना देश छोड़ कर क्यों जाएगा? लेकिन सच्चाई ये है कि जब अर्थ होयस्था विक्सित होने लगती है तब वहां से माइग्रेशन भी ज्यादा होता है ऐसा इसलिए क्योंकि अपना घर छोड़ कर कहीं और जाना काफी खर्चीला काम है गरीब देशों में लोग कहीं और जाने का खर्च नहीं उठा सकते लेकिन बढ़ती अर्थ होयस्थाओं जैसे मैक्सिको, तुर्की या भारत में लोगों के पास ज्यादा संसाधन हैं और वे वैध तरीके से विदेश जाने का खर्च भी उठा सकते हैं लेकिन बात बस खर्च की नहीं है जैसे जैसे अर्थ होयस्था विक्सित होती है, लोगों की महत्वा कांग्शाएं भी बढ़ती हैं कई बार माइग्रेशन सर्फ हिसाब किताब पर आधारित नहीं होता लोग अपने भविश्य के विकल्पों में विविद्धा भी लाना चाहते हैं वोई संतुस्टी और विकास के नए अफसरों की तलाश करना चाहते हैं हलांकि ऐसा कुछ हद तक ही होता है एक बार विकास एक सीमा पर पहुँच जाए और लोगों की महत्वकांग्षाएं देश में पूरी होने लगे तो उनके कहीं और जाने की संभावना भी कम हो जाती है तीसरा भ्रम जिन देशों को लोग छोड़ कर जाते हैं उनका नुकसान होता है जब कोई अपना देश छोड़ता है तो अपनी सिक्षा, अपना कोशल और पैसे कमाने की संभावनाएं अपने साथ ले जाता है आमधारणा है कि इससे तो उसके देश का नुकसान होता है आप्रवासन कोई श्राप नहीं है किसी देश के विकास में माईग्रेशन सबसे बड़ी बाधा नहीं है ये कई बाधाओं में से बस एक है काम की तलाश में प्रवासी अकसर उन देशों से आते हैं जिनकी आबादी बहुत ज्यादा हो और काम वह संसाधन कम हो लोगों के चले जाने से उस देश में बेरोजगारी दर का दबाओ कम होता है और रोजगार दर बढ़ती है विदेशों से भेजा गया ये पैसा बहुत एहम होता है हालांकि ऐसा नहीं कि इसी से विकास हो जाता है लेकिन इस से परिवारों और समुदायों को बड़ी मदद मिलती है और कई बार पूरी अर्थेवस्था को भी मसलन ताजिकिस्तान में 2022 में विदेशों से आया पैसा देश की कुल जीडीपी का लगभग एक दिहाई था आस्ट्रेलिया के पास बसे टोंगा में तो ये लगभग आधा था लेकिन ध्यान रहे, बात सिर्फ पैसे की नहीं है जब लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो नई विचार फैलाते हैं नई सामाजिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक रास्तों को खोलते हैं सिर्फ वापस अपने घर पैसे ही नहीं भेजते और बहुत से मामलों में माइग्रेशन के कारण मूल देश में सिक्षा और प्रसिक्षन का विकास होता है चोथा भ्रम, माइग्रेशन से अर्थवियवस्था को नुकसान होता है शोध दिखाते हैं कि विक्सित देशों में यानि प्रवासी अपना देश छोड़कर जहां पहुँचते हैं वहां माइग्रेशन से आम तोर पर उत्पादकता और आर्थिक विकास बढ़ता है ये देश माइग्रेशन के कारण सफल नहीं है वो इसलिए सफल हैं क्योंकि वहां कानून का राज है और शिक्षा का मजबूत धांचा है लेकिन माइग्रेशन के बिना वो इतने सफल नहीं होते जितने आज हैं माइग्रेशन उनकी सफलता में एक महत्पूर्ण कारख है इन देशों में सरकारी संसाधनों पर बोज बनने के बजाए प्रवासी ज्यादा टैक्स देते हैं और जितना उन्हें फायदा मिलता है उससे कहीं ज्यादा वे समाज को लोटाते हैं लेकिन आर्थिक चुनौतियां भी हैं पहली इन आर्थिक लाभों के अवसर पैदा करने के लिए प्रवासीयों के पास काम के अवसर भी होने चाहिए ये भी संभव है कि कम कुशल कामगार प्रवासी वेतन का इस्तर कम कर दें जिससे उस देश में गयर वराबरी बढ़ जाए पांचमा भ्रम, माइग्रेशन से आवादी में बुढ़ापे की समस्या हल हो सकती है बहुत सारे पशिमी देशों में आवादी बूढ़ ही हो रही है इसका मतलब है काम करने वाले घट रहे हैं वर्कफोर्स में आती इस कमी को पूरा करने के लिए उन्हें युवा प्रवासियों की जरूरत होती है लेकिन माइग्रेशन अकेले इस समस्या को हल नहीं कर सकता आम तोर पर बुढ़ी होती आवादी की रफ्तार इतनी मजबूत होती है कि सिर्फ प्रवासियों के आने से नहीं थम सकती मसलन यूरोपी आयोक के लिए हुआ 2019 का एक शोद दिखाता है कि माइग्रेशन दोगुना कर देने से भी आवादी के बुढ़े होने की समस्या हल नहीं होगी तो ज्यादा अच्छा यही रहेगा कि इमिग्रेशन के ज्यादा से ज्यादा फाइदे उठाये जाएं जब प्रवासि किसी देश में जाते हैं जैसे कि जर्मनी में और वहां कई बार वर्षों तक उन्हें स्थिती साफ नहीं होती मतलब वो वहां रह पाएंगे या नहीं या वो काम करें और भाशा सीखें तो उससे उन्हें स्थाई तोर पर रहने का मौका मिलेगा या नहीं ये लोगों के समाज में घुलने मिलने और सफल होने के रास्ते में बाधा बनता है क्योंकि हो सकता है कि एक दिन जर्मनी ये फैसला करें कि वो लोग अवैद रूप से आये थे इसलिए उन्हें वापस जाना होगा ये इंटीग्रेशन और सफलता के लिए अच्छा नहीं है ये कैसे किया जाना चाहिए? इसकी अच्छी मिसाल है कनाडा वहाँ की सरकार प्रवासियों की संभावनाएं समझती है और ज्यादा लोगों को लाना चाहती है शुरुवात से ही प्रवासियों को साफ पता होता है कि उन्हें कहां, कब, कैसे और क्या मिल सकता है तो हम इससे क्या सीख सकते हैं? Migration हमेशा होता रहेगा ये मानवीय स्थिती है हमेशा रही है और हमेशा रहेगी इसलिए ऐसी Migration Policy हो जो मानवीय स्थितियों के अनुकूल हो मसलं सरकारें, सुरक्षित और वैद्य माईग्रेशन को बढ़ावा दें अगर सही तरीके से अंजाम दिया जाए तो प्रवासी जहां से आएंगे और जहां जाएंगे दोनों देशों को फायदा पहुंचाएंगे